Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, जैसे जैसे दिन बीत रहे हैं वैसे वैसे नीट रिज़ल्ट के बारे में, नीट Exam के बारे में, पेपर लीक के बारे में काफी बड़े खुलासे हो रहे हैं। इससे NTA के ऊपर फिर से शक की सुई घूम रही है, यानी कि इनसे थोड़े से शक पैदा होते हैं कि ऐसा क्यों किया NTA ने। जैसे हम देखें, यहाँ registration विंडो ओपन हुआ था और registration विंडो ओपन होने के बाद में 24,000 कैंडिडेट यहाँ इंक्रीज हो गए थे। ये न्यूज आपने सुन ली होगी। तो इसके बारे में हम चर्चा करते हैं और साथ में हमें ये NTA से जानने का अधिकार है कि ये जो कैंडिडेट बढ़े हैं, इन Candidates में क्वालिफाई कैंडिडेट कितने हैं, 650 से अबव कैंडिडेट कितने हैं, 640 से अबव कैंडिडेट कितने हैं, 600 से अबव कैंडिडेट कितने हैं, इसके बारे में हम जान सकते हैं। आरटीआई 2005 एक्ट के अकॉर्डिंग हमें ये पूरा अधिकार है कि हम NTA से ये जाने कि ये कैंडिडेट कितने हो सकते हैं। तो यहाँ मैं आपको आरटीआई एक्ट के बारे में बताऊँगा और कैसे आप इसके बारे में जान सकते हैं कि इससे ऊपर कितने Candidates हैं। तो हम आरटीआई फाइल कर सकते हैं। हालाँकि आरटीआई फाइल करने का रिप्लाई तो हमें वन मंथ के अंदर मिलता है, लेकिन फिर भी अगर काफी सारी आरटीआई जाती हैं तो संस्था को कहीं एक पब्लिक नोटिस द्वारा या फिर ट्विटर द्वारा ये बताया जाता है कि इसका रीजन ये है। हमने प्रीवियस ईयर में भी आरटीआई फाइल किया था, जिसके कारण NTA को पब्लिक नोटिस जारी करना पड़ा या फिर ट्विटर पर, ट्विटर पर ट्वीट करना पड़ा। तो इसके बारे में भी हम NTA से जानकारी ले सकते हैं कि हमारे से ऊपर कितने स्टूडेंट है। आप अपने Marks के ऊपर वाले कैंडिडेट के बारे में NTA से पूछ सकते हैं। आरटीआई एक्ट 2005 के अधिनियम के अकॉर्डिंग आपका पूरा हक है ये जानने का। तो सबसे पहले हम इसके बारे में एक बार एक छोटी सी नजर डाल लेते हैं। वैसे आप लोगों को इसके बारे में पता चल ही गया है कि देखो NEET 24 की जो ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हुए थे उनकी स्टार्टिंग डेट 9 फरवरी 24 थी और इनकी लास्ट डेट 9 मार्च 24 थी और काफी सारे Candidates ने 9 मार्च तक ये फॉर्म फिल कर दिया था। हम इस बात को जानते हैं कि जो बच्चा सिलेक्शन रेंज में है वो इस फॉर्म के लिए कितना वेटिंग में रहता है। वो आ, काफी सारे हमारे पास भी कमेंट्स आते हैं कि सर नीट का फॉर्म कब स्टार्ट होगा, और जब वो फॉर्म फिल कर देता है उसको लग जाता है कि हमने यहाँ एक फॉर्म फिल कर दिया है नीट का और अभी हमें और ज्यादा तैयारी करनी है। तो तैयारी करने वाले बच्चे, जिन बच्चों को नीट का फॉर्म फिल करना है वो 9 मार्च तक ही कर दिया होगा इन्होंने। जो सिलेक्शन रेंज में है, जिनको सिलेक्शन लेना है वो 9 मार्च तक हर एक स्टूडेंट ने जो नीट की Exam देना चाहते हैं उन्होंने फिल कर दिया होगा। क्योंकि हमने भी अपने प्रीवियस वीडियो में बताया कि अब की बार एक ही फॉर्म है, हमने भी बार बार रिमाइंड करके बताया है कि आ, ये 2-3 सालों से एक ही फॉर्म है। पहले AIIMS की Exam अलग होती थी, JIPMER की अलग होती थी, तो बच्चे निकल जाते थे कहीं भी, लेकिन अभी एक ही Exam होने से इसमें भी कई कोर्सेज में admission होते हैं। तो ये बार बार हम रिमाइंडर देते रहते हैं स्टूडेंट को कि 9 मार्च लास्ट डेट है, आप जल्दी से फॉर्म अप्लाई कर दो। और नीट का जिन्होंने सिलेक्शन लेना है, जो नीट में अपियर होते हैं, वो बच्चे 9 मार्च तक फिल कर ही दिया होगा। अभी ऐसे कुछ स्टूडेंट जो नहीं कर पाते हैं फिल, उनका दो मन रहता है कि हो सकता है हम admission ले नहीं ले, तो 16 मार्च तक उन बच्चों ने भी कर दिया होगा, क्योंकि 16 मार्च तक ये डेट एक्सटेंड हुई थी। अब 16 मार्च तक डेट एक्सटेंड हुई थी, तब 21 को, 21 मार्च को इंडियन एक्सप्रेस ने ये बता दिया था कि कितने कैंडिडेट हैं। तो उन्होंने बता दिया था कि टोटल 23 लाख eighty one thousand eight hundred thirty three candidate इस बार अपीयर हो रहे हैं और उन्होंने स्टेट वाइज डाटा भी दिया था, वो मैं आपको आगे बताता हूं ये प्रूफ के तौर पर। फिर NTA ने दो दिन के लिए 9 और 10 अप्रैल के लिए फिर से registration ओपन किए और एक दिन पहले यानी 8 अप्रैल को नोटिस दिया कि हम दो दिन के लिए ये registration ओपन कर रहे हैं। ये यहाँ NTA को शक में खड़ा कर रहा है, क्योंकि ये अगर दो दिन के लिए आप registration ओपन कर रहे हैं तो 8 अप्रैल को नोटिस दे रहे हैं, 9th और 10th अप्रैल के लिए आप डेट रख रहे हैं। इसका मतलब हर एक कैंडिडेट को पता नहीं लगेगा। ये तो उन कैंडिडेट के लिए ओपन किया जा रहा है जिनको ऑलरेडी पता है कि हमने कुछ करना है। 9 और 10th को एप्लीकेशन ओपन करने का क्या रीजन है, क्योंकि जब Result डिक्लेयर हुआ था तो NTA ने बताया कि total twenty four lakh six thousand seventy nine candidate registered हुए हैं। तो जब रजिस्टर्ड इतने कैंडिडेट हुए हैं और 21 मार्च को यानी 16 मार्च तक इतने कैंडिडेट रजिस्टर्ड हुए थे, तो ये चौबीस हजार दो सौ सोलह छियालीस कैंडिडेट हैं। ये दो दिन में ही इन्होंने फॉर्म भर दिया। नीट के इतिहास में पहले तो कभी ऐसा नहीं हुआ कि दो ही दिन में इतने सारे फॉर्म भरे गए हैं। तो ये तो एक शक पैदा करने वाली बात है यहाँ पर। तो इसके बारे में हम NTA से जान सकते हैं, इसकी सूचना ले सकते हैं हम NTA से। तो ये देखो इंडियन एक्सप्रेस का जो न्यूज आर्टिकल है ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को ही अपलोड हो गया था कि twenty three lakh eighty one thousand eight hundred thirty three candidate ने यहाँ registration किया है। और इसके बाद में स्टेट वाइज भी इन्होंने बता दिया था कौन से स्टेट में कितना registration है। फिर दो दिन के लिए विंडो ओपन हुआ, दो दिन के लिए विंडो ओपन हुआ तो NTA ने बताया twenty four lakh six thousand seventy nine candidate हैं वो रजिस्टर्ड कैंडिडेट हैं। तो ये क्लियर हो गया कि 24 लाख कैंडिडेट ने इन दो दिन में registration किया है और NTA ने दो दिन के लिए ही registration ओपन किया, जो आज तक कभी नहीं किया। पहले प्रीवियस ईयर में तो देखा गया है कि ये एक्सटेंड डेट होती ही नहीं थी पहले तो, फिर चलो पिछले साल से या उससे पिछले साल से एक दो साल में ये एक्सटेंड कर दिया उन्होंने एक दो दिन के लिए, वो भी एक दो दिन के लिए ही करते थे। ऐसा नहीं कि नीट Exam से 20 डेज पहले registration विंडो ओपन करें, क्योंकि बाद में तो Candidates के एडमिट कार्ड भी इश्यू करने और बहुत सारे कंसर्न होते हैं, इनमें इतने सारे Candidates के लिए आगे की व्यवस्था करना बड़ा मुश्किल हो जाता है NTA को। तो ये तो हमने देखा नहीं है कि इतना जल्दी फॉर्म ओपन करे। तो ये आरटीआई एक्ट के तहत आप पूछ सकते हैं NTA से। आरटीआई ऑनलाइन गूगल में टाइप करेंगे, यहाँ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, सबमिट रिक्वेस्ट पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही सबमिट रिक्वेस्ट पर क्लिक करेंगे, I have read पर क्लिक यहाँ टिक करके फिर आपने यहाँ सबमिट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे आरटीआई ऑनलाइन का पोर्टल आ जाएगा। ये आप आरटीआई से पता कर सकते हैं NTA से कि इसमें कितने Candidates हैं। तो मैं आपको यहाँ पूरा बता देता हूँ। तो सर्च पब्लिक अथॉरिटी पर यहाँ आपको क्लिक करके नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यहाँ टाइप करना है। जैसे ही आप टाइप करोगे नेशनल टाइप करते ही नेशनल टेस्टिंग एजेंसी लिखा आ जाएगा, उस पर आप क्लिक करेंगे। डिपार्टमेंट ऑफ हायर education लिखा आ जाएगा, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी अपने आप लिखा आ जाएगा। आपने यहाँ पर अपना ईमेल आईडी टाइप करना है और यहाँ पर मोबाइल नंबर टाइप करना है। कंफर्म ईमेल आईडी फिर से टाइप करना है। ये टाइप करने के बाद में आप यहाँ अपना नेम लिखना है। नेम लिखने के बाद में यहाँ जेंडर लिखना है। जेंडर लिखने के बाद अपना एड्रेस फिल कर देना है। कंट्री में इंडिया लिखना है। स्टेट में आप अपना स्टेट सेलेक्ट कर ले। स्टेटस में जो आप रूरल में, शहर में रह रहे हैं या ग्रामीण में रह रहे हैं तो वो कर दें। पढ़े लिखे हैं या अनपढ़ हैं, यहाँ लिटरेट या इसमें क्लिक कर दें। फोन नंबर यहाँ लिख दें, नहीं तो कोई मैंडेटरी नहीं है। ये एजुकेशनल स्टेटस भी मैंडेटरी नहीं है। यहाँ सिटीजन में इंडियन ऑटोमेटिक आ जाएगा। और क्या आप बीपीएल में हैं तो यहाँ यस कर दें, अदरवाइज नो कर दें। अब यहाँ 3000 करेक्टर्स आप लिख सकते हैं। यहाँ आरटीआई रिक्वेस्ट एप्लीकेशन, यहाँ आप 3000 करेक्टर लिख सकते हैं। इसमें आप ये लिख सकते हैं NTA से कि भाई ये कितने स्टूडेंट थे जो 9 और 10 अप्रैल को अपीयर रजिस्टर्ड किए हैं इन्होंने। ये जो रजिस्टर्ड किए हैं इनमें से कितने स्टूडेंट अपीयर हुए हैं, इनमें से कितने स्टूडेंट 650 के अबोव के हैं, कितने 640, 630, 620, 600, 500 इतने से अबोव के कितने Candidates हैं, कितने कैंडिडेट ने क्वालिफाई किया है, कितने कैंडिडेट ने क्वालिफाई नहीं किया है। तो ये आप यहाँ टेक्स्ट लिख के पूछ सकते हैं जो आपकी क्वेरी है। इसके बाद में अगर कोई आपके पास प्रूफ है यहाँ चूज फाइल में दे सकते हैं आप, जो मैंने ऊपर बताया है कि ऐसे ऐसे इतना registration हुआ है, नहीं तो यहाँ कोई जरूरत नहीं है आपको, ये कोई जरूरी नहीं है कि आप सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स लगाएं ही। यहाँ सिक्योरिटी पिन फिल कर देंगे, सबमिट पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही सबमिट पर क्लिक कर देंगे, यहाँ आपको सिर्फ दस रुपए पे करने हैं। दस रुपए में आप आरटीआई फाइल कर सकते हैं। दस रुपए यहाँ डिपॉजिट करने के लिए पेमेंट गेटवे पर क्लिक करेंगे, इंटरनेट बैंकिंग पर क्लिक करेंगे, पे पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर तो जैसे ही पे पर क्लिक करेंगे, इसमें सारे ऑप्शन हैं, एसबीआई नेट बैंकिंग का है, अदर बैंक का है, इसमें यूपीआई का ऑप्शन भी है, यानी आप फोन पे वगैरह से भी यहाँ कर सकते हैं। ये जो दस रुपए हैं वो पेमेंट कर सकते हैं यहाँ पर। जैसे ही आप पेमेंट कर देंगे उसके बाद में आपके पास में एक रिक्वेस्ट नंबर आपके पास में आ जाएंगे, registration नंबर आ जाएंगे और उन registration नंबर को आप संभाल के रखें। आपके पास में NTA की तरफ से रिप्लाई आएगा, वो आपके ईमेल पर आएगा और इससे आप जो आपने रिक्वेस्ट सबमिट किया है व्यू स्टेटस फॉर्म पर क्लिक करके आप यहाँ स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। registration नंबर यहाँ फिल करेंगे, ईमेल आईडी फिल करेंगे, कैप्चा फिल करेंगे, सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपकी रिक्वेस्ट का पता लग जाएगा कि क्या पोजीशन है, क्या उसका स्टेटस है। तो ये पूरा का पूरा मैंने आपको बता दिया है, आप ये इसके बारे में पता कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी जो application form के बारे में कि कितने application form इंक्रीज हुए उसके बारे में और हम कैसे इसका जवाब ले सकते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।